हेलो डियर फ्रेंड, मैं Mukesh Mistri और मैं आपको आज का जो एग्रोनॉमी का एलेवेंथ सेशन है उसमें शुगर केन के कल्टीवेशन के बारे में बताऊंगा। और आज का जो कल्टीवेशन है शुगर केन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आपका शुगर केन से ही देखने को मिलता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए आज का जो सेशन है उसको देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि शुगर कैन, उसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो आपका सैकरम ऑफिसिनम होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसका botanical name, also known as noble cane, developed by T S Venkataraman. ठीक है, जो शुगर कैन है उसको और क्या किस नाम से जाना जाता है, नोबल कैन के नाम से जाना जाता है। और इसका जो डेवलप है, विकसित किया था, वो आपका टी एस वेंकटरमन ने किया था। उसके बाद the word saccharum derive from Sanskrit word sharkara which means sugar. मतलब क्या बता रहे हैं आपका जो सैकेरम जो वर्ड्स है, जो शब्द है, वो उसका डेराइव, जिसका उत्पत्ति कहाँ से हुआ है, एक संस्कृत वर्ड से हुआ। कौन सा संस्कृत वर्ड कौन सा है, तो शर्करा है, जो, जो संस्कृत वर्ड से लिया गया था वो शर्करा है, जिसका मतलब होता है शुगर। ठीक है, तो याद रखेंगे जो आपका सैकेरम है वो एक संस्कृत वर्ड है। संस्कृत वर्ड के कौन से शब्द से लिया गया है, तो शर्करा शब्द से लिया गया, जिसका मतलब होता है शुगर। देन आगे, sugar industry is the largest agro-based processing industry after textile in India. Sugar cane जो इंडस्ट्री होते हैं वो बहुत लार्जेस्ट होते हैं और एग्रो बेसिस प्रोसेसिंग होते हैं आफ्टर टेक्सटाइल के बाद, ठीक है, इंडिया में। उसके बाद इंडिया, इन इंडिया 2006 में देयर आर अबाउट आठ सौ बयासी क्या थे, शुगर फैक्ट्रीज थे मैक्सिमम इन महाराष्ट्र, जिसमें से महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा था एक सौ चौंतीस था। ठीक है, टोटल आपका कितना था पाँच सौ बिरासी, बट उसमें से मैक्सिमम आपका कितना था जो महाराष्ट्र में वो एक सौ चौंतीस था। ठीक है, द मैक्सिमम शुगर फैक्ट्रीज, ठीक है, three hundred seventeen are cooperative sector following by private sector, कितना है दो सौ तीन फैक्ट्रीज। देन उसके बाद आगे आपका एरिया एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, एरिया आपका इंडिया, अब ये जो एरिया देख रहे हैं अब वर्ल्ड में देख रहे हैं, ठीक है, तो अब इंडिया में जो एरिया की बात करेंगे वर्ल्ड में, तो इंडिया का सबसे ज़्यादा एरिया है, फिर ब्राज़ील, फिर क्यूबा। ठीक है, उसके बाद प्रोडक्शन की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा ब्राज़ील, फिर इंडिया, फिर चाइना। प्रोडक्टिविटी बात करेंगे तो पेरू में आपका 115 टन पर हेक्टेयर, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम देखेंगे एरिया और प्रोडक्शन इंडिया में। अब इंडिया में सबसे पहला जो पोजीशन है एरिया में आपका यूपी में है, फिर महाराष्ट्र, फिर तमिलनाडु में है। प्रोडक्शन की बात करेंगे तो यूपी फर्स्ट, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक। हम प्रोडक्टिविटी बात करेंगे इंडिया में तो तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा होते हैं, 99.3 टन पर हेक्टेयर होता है प्रोडक्टिविटी। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देन आगे उसका कुछ बॉटनिकल क्लासिफिकेशन, तो ये जो फैमिली को बिलोंग करता है, ग्रेमिनी फैमिली को बिलोंग करता है आपका शुगर कैन, ठीक है। उसका न्यू नेम आपका पोएसी है, ठीक है। इसका जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो two N equal to eighty होता है। एक पेरानियल क्रॉप होते हैं, ठीक है। पेरानियल प्लांट मीन्स जो दो से ज़्यादा साल तक उसको कल्टीवेशन कर सकते हैं, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे हम लोग, पेरानियल प्लांट बोलेंगे, ठीक है। उसका inflorescence of sugar cane known as arrow which is an open branch panicle. तो ये जो एरो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया था कि जो आपका शुगर कैन का जो इन्फ्लुएंस है, जो पुष्पक्रम है, उसको क्या कहा जाता है, तो एरो कहा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और एक ऐसा होता है ओपन ब्रांच पेनिकल। उसके बाद सी ए आपका जो शुगर कैन होते हैं, गन्ना होते हैं, वो आपका सी फोर प्लांट होते हैं और इंटरमीडिएट शॉर्ट डे प्लांट होते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका ओरिजिन, इसका उत्पत्ति कहाँ से हुआ था, ठीक है, ओरिजिन उत्पत्ति स्थान कहाँ पे है गन्ना का, तो आपका न्यू गिनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो वैरायटी है, वैरायटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लासीफाई देखते हैं वैरायटी का, थ्री कल्टीवेटेड और टू वाइल्ड स्पेसीज होते हैं, तीन ऐसे स्पेसीज जिसको हम कल्टीवेशन खाने के लिए यूज़ करते हैं और दो आपका वाइल्ड स्पेसीज होता है, जंगली स्पेसीज होता है, ठीक है। तो ये पहला जो आपका कल्टीवेटेड एरिया जो स्पेसीज है वो आपका सैकरम ऑफिसिनेरम है, ठीक है। एक ये नोबल थिक होता है, ठीक है, थोड़ा मोटा होते हैं और इसमें जूस बहुत ज़्यादा, जूस बहुत ज़्यादा होते हैं, जूसी कंटेंट, और लो फाइबर कंटेंट होता है, इसमें जो फाइबर के कंटेंट होता है वो कम होते हैं, जूसी कंटेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, थोड़ा मोटा होते हैं और इसका chromosome number two N equal to eighty होता है, ठीक है। उसके बाद आपका एक आता है सैकरम बारबेरी, ठीक है, इंडियन कैन है, इसको भारतीय भारतीय गन्ना भी कहा जाता है, ठीक है। सैकरम जो बारबेरी होते हैं उसमें मीडियम सुक्रोज होते हैं और हाई कंटेंट क्या होता है, फाइबर होते हैं, फाइबर की जो मात्रा होते हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। इसका क्रोमोसोम नंबर की बात करेंगे तो बयासी से एक सौ चौबीस तक होते हैं, ठीक है। उसके बाद एक आपका थर्ड आता है सैकरम साइनेंस, ठीक है। सैकरम जो साइनेंस होते हैं वो चाइनीज़ कैन है, इसको क्या कहता है, चाइनीज़ शुगर कैन कहा जाता है। इसमें मीडियम क्या होता है, सुक्रोज का कंटेंट होता है, इसमें भी जो फाइबर का कंटेंट होता है वो ज़्यादा होता है। इसका आपका जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो टू एन इक्वल टू एक सौ अठारह होते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे दो वाइल्ड स्पेसीज है, ठीक है। वाइल्ड स्पीसीज में एक आपका सैकरम स्पॉन्टेनियम होता है और एक सैकरम रोबस्टम होता है। दोनों वैरायटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्पॉन्टेनियम को कई बार एग्जाम में पूछा गया था। इसमें वेरी लो शुगर होता है, इसमें शुगर का कंटेंट कम होते हैं और हाई जो फाइबर कंटेंट होता है वो बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। और सैकरम जो रोबस्टम होता है उसमें भी आपका जो शुगर होता है वो लो होते हैं, ठीक है। तो दोनों वैरायटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सैकरम को कई बार एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। उसके बाद सीड एंड सोइंग, ठीक है। सीड एंड सोइंग में क्या देखेंगे कि मटेरियल यूज़ करते हैं for sowing known as pieces या सेट्स। जो भी हम लोग मटेरियल्स को यूज़ कर रहे हैं उसे क्या सोइंग के लिए हम जो भी पदार्थ को यूज़ कर रहे हैं, मटेरियल को यूज़ करेंगे, उसको क्या कहा जाता है, पीसेस या सेट्स। जो पीसेस के फॉर्म में होगा या किसी सेट्स के फॉर्म में होगा, ठीक है। उसके बाद टॉप वन बाई थ्री या one by two portion of cane comparatively immature having high glucose content for good germination. देखना आप जब भी गन्ना खरीदने जाओगे या गन्ना फील्ड जाना तो देखना कि जो एक मान लो आपका गन्ना हो गया, ठीक है, अब ऊपर में थोड़ा पत्ती टाइप का मार्केट में जब ऊपर में थोड़ा लीफ टाइप का रहता है, ठीक है। जब भी गन्ना जो हम खाते हैं ना, इधर का पोर्शन खाते हैं, ऊपर का जो वन बाई थ्री पोर्शन या वन बाई टू पोर्शन होता है ना, वो खाने मतलब वो ठीक तरह से मैच्योर नहीं होता, इमेच्योर होता है, उसको कोई खाता नहीं है। नीचे का जो पोर्शन होता है उसी को खाते हैं। जब भी मार्केट से भी खरीद कर तो ऊपर का जो पोर्शन कट के फेंक देते हैं और नीचे का पोर्शन ही लाया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है कि जो वन बाई थ्री पोर्शन या वन बाई टू पोर्शन जो ऊपर से जो गन्ना का आता है उसको क्या होता है, इमेच्योर होता है और उसमें आपका जो ग्लूकोज के जो कंटेंट होता है हाई होता है और वो जर्मिनेशन के लिए गुड होते हैं, अच्छा होता है। इसीलिए क्या करते हैं, वो जो पोर्शन होता है उसको क्या करते हैं, जर्मिनेशन के लिए यूज़ करते हैं। देन आगे थ्री वर्ड्स और थ्री वर्डेड, जो भी हम गन्ना में ऐसे गन्ना मान लो हुआ है, ठीक है, उसमें क्या होता है, बर्ड्स होते हैं। यहाँ से क्या करते हैं, बर्ड निकलते हैं, हर थोड़े दूर दूर में क्या होता है, बर्ड निकलते हैं। तो इसमें तीन वर्ड्स वाले जो Sugarcane होंगे उसको क्या करते हैं, यूज़ करते हैं हम लोग जर्मिनेशन करने के लिए, प्लांटिंग करने, कल्टीवेशन करने के लिए, ठीक है। तो थ्री वर्ड्स जिसमें पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार सेट्स पर हेक्टर आवश्यकता होती है, which can हम लोग कुंटल में देखेंगे तो वह पचहत्तर से अस्सी कुंटल लगता है पर हेक्टर के हिसाब से, ठीक है। Then set should be treated, और वो जो सेट्स होंगे गन्ना के छोटे छोटे सेट्स लेते हैं हम लोग काट काट के, वो जो सेट्स होंगे, ठीक है, उसको क्या करेंगे, ट्रीटेड करेंगे किससे, zero point five percent of solution of Agallol, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि Sugarcane को ट्रीटेड किससे करते हैं, प्रैक्टिकल एग्जाम में पूछा जाता है कि Sugarcane को किससे ट्रीटेड करते हैं, तो एगेलॉल से करते हैं जीरो पॉइंट फाइव परसेंट से, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद टाइमिंग, सोइंग का टाइमिंग, ठीक है, एक आपका ऑटम प्लांटिंग होता है, एक अर्धशाली होता है और एक शाली प्लांटिंग होता है। तो तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हमेशा एग्जाम में देखा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन कि अर्धशाली जो गन्ना होता है उसका सोइंग कब करते हैं, एक साली का कब करते हैं, ऑटम का कब करते हैं। इस साल भी देखा जाए तो जो अर्धशाली जो प्लांटिंग है वो एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे ऑटम का। ऑटम का जो प्लांटिंग है वो आपका अक्टूबर में करते हैं नॉर्थन इंडिया में, ठीक है। अर्धशाली जो गन्ना होता है उसको हम लोग करते हैं जून जुलाई में साउथ इंडिया में। टैक लेते हैं फिफ्टीन टू एटीन मंथ्स हार्वे, और इसका पंद्रह से अठारह मंथ तक इसका, उसके बाद इसको हार्वेस्टिंग करते हैं, ठीक है। ये इसका थोड़ा ड्यूरेशन जो होता है ना गन्ना का वो लॉन्ग होते हैं आपका एक शाली का, ठीक है, अर्धशाली का।
ठीक है। तो अर्धशाली को आपका जून जुलाई में उसको क्या करते हैं, सोइंग करते हैं। ऑप्शन में कभी-कभी जुलाई अगस्त में भी आता है, ठीक है, तो कंफ्यूज ना होना, तो उसका आंसर जुलाई अगस्त ही होगा, ठीक है। इस बार भी जो 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था कि जो अर्धशाली गन्ना का जो प्लांटिंग है वो कब क्या है, तो ऑप्शन में आपका जुलाई अगस्त था, तो आंसर भी जुलाई अगस्त था। तो कंफ्यूज ना होना कि आपने जून जुलाई पर है तो ऑप्शन में जुलाई अगस्त है, तो कंफ्यूज ना होना, ठीक है। यदि आपके पास जून जुलाई दिया है तो वही होगा, अन्यथा आपका जून अगस्त ही दिया रहता है आपका मैक्सिमम जो क्वेश्चन में, ठीक है, तो कंफ्यूज ना होना। उसके बाद आपका एक साली प्लांटिंग, ठीक है, इसका अपन जनवरी फरवरी में करते हैं साउथ इंडिया में, टेक अबाउट वन ईयर लेते हैं टाइम फॉर हार्वेस्टिंग का, ठीक है। तो तीनों जो टाइमिंग है बहुत इंपॉर्टेंट है। देन आगे कुछ मेथड होते हैं प्लांटिंग का, ठीक है, ये मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले देखेंगे हम फ्लैट मेथड, ठीक है। Flat method planted shallow eight to ten centimetre deep for, इसका जो फॉरो का डीप रखेंगे वो आपका आठ से दस सेंटीमीटर होगा, और जो डिस्टेंट रखा जाता है वो पचहत्तर से नब्बे सेंटीमीटर दूरी रखा जाता है डिस्टेंट, ठीक है। It's follow in northern India. और ये, ये जो जो फ्लैट जो मेथड है प्लांटिंग का वो आपका कहाँ पे उसका इस प्रकार के जो विधि को एडॉप्ट करते हैं तो नॉर्थन इंडिया में करते हैं। देन सेकंड आपका आता है फॉरो मेथड, ठीक है। पार्टिकुलरली हैवी सोइल है, हैवी सोइल के लिए इस रिकमेंडेड करते हैं इस प्रकार के जो फेरो जो फॉरो मेथड होते हैं, ठीक है। एडॉप्ट करते हैं ten to fifteen centimetre depth furrow in northern India. इसमें फॉरो का जो डेप्थ होगा वो पाँच दस से पंद्रह सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और ये नॉर्थन इंडिया में इसको एडॉप्ट करते हैं इस प्रकार के जो प्रक्रिया होता है, ठीक है, प्रोसेस होता है। और इसमें डीप रखेंगे आपका कितना, आपका 20 सेंटीमीटर साउथ इंडिया के उसमें, ठीक है। यदि नॉर्थन में होंगे तो 10 से 15 सेंटीमीटर और इन साउथर्न इंडिया की बात करेंगे तो 20 से 20 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये दोनों याद रखेंगे। ये अब थर्ड आता है ट्रेंच मेथड, वेरी इंपॉर्टेंट है, 2021 में भी क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, कि जो आपका ट्रेंच मेथड है वो जनरली का यहाँ दो ही दो क्वेश्चन बना था यहाँ से, ठीक है, दोनों दो क्वेश्चन आया था ट्रेंच मेथड से आपका। एक आया था किस प्रकार के एरिया में करते हैं और इसको किस मतलब किस को रोकने के लिए करते हैं, इस प्रकार के जो टेरेस जो ट्रेंच दो मेथड होते हैं, ठीक है। तो देखते क्या बोलते हैं कि follow the tall growing cane areas such as coastal area to protect to logging, ठीक है। तो क्या बता रहे हैं, जो ट्रेंच मेथड जो आपका जनरली यूज़ करते हैं वो आपका कोस्टल एरिया में। तो क्वेश्चन यही पूछा गया था कि ट्रेंच मेथड का यूज़ कहाँ पे किया है, तो बहुत सारा ऑप्शन दिया था, नॉर्थन नॉर्थन वेस्ट साउथ ऐसे कुछ दिया था, तो उसमें आंसर आपका कोस्टल जो एरिया वही सही था, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये भी पूछा गया था कि ट्रेंच मेथड को किसके पर किसके लिए यूज़ किया जाता है, तो आपका लोडिंग के प्रोटेक्ट के लिए किया जाता है। अब लोडिंग क्या होते हैं, ठीक है, तो लोडिंग क्या होते हैं आपका जो चलो हम आगे देखेंगे लोडिंग, ठीक है। लोडिंग में जनरली क्या करते हैं अपन, जो शुगर केन हो ये आपका मान लो प्लांट है शुगर केन का, तो इसको क्या करते हैं आपस में बांध देते हैं, जिससे विंड वगैरह से या, ठीक है, वो क्या हो इधर उधर ना हो, ठीक है, उसका कोई हानि ना हो, इसलिए हम लोडिंग जैसे प्रोसेस को करते हैं। तो आगे हम इसको डिटेल देखते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट आगे हम मैनुअल एंड फर्टिलाइज़र की बात करते हैं, ठीक है। हैवी फीडर क्रॉप, ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र मैन्यूर को फीड करता है, कंजप्शन करता है, ठीक है। But high dose of nitrogen जो during ripening stage decrease sucrose content in mature maturing जो मैच्योरिंग जो कैन होंगे, क्या बोल रहा है कि आप पहले तो बात है शुगर कैन क्या करता है, हाई डोज जो नाइट्रोजन फास्फोरस जो भी आप देंगे तो उसको बहुत ज़्यादा कंजप्शन करते हैं, ठीक है, फीड करते हैं। इसीलिए क्या जब भी आप नाइट्रोजन का अप्लाई राइपनिंग स्टेज में नहीं करते हैं, राइपनिंग स्टेज में यदि आप लोग करेंगे तो उस टाइम में क्या होता है, आपको सुक्रोज का जो कंटेंट होता है वो डिक्रीज़ हो जाता है, कम हो जाता है। इसलिए आप दूसरे टाइम में डाल सकते हो, बट आप राइपनिंग के स्टेज में उसको नाइट्रोजन का अप्लाई नहीं करेंगे, नहीं तो आपका जो क्वालिटी है शुगर केन का वो डिक्रीज़ हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिससे आपका जो मार्केट का वैल्यू है वो भी डिक्रीज़ हो जाएगा। देन आगे बता रहा है blanket application of nitrogen. Nitrogen आपका कितना 120 से 150 केजी, फास्फोरस आपका 80 केजी और पोटेशियम आपका 60 केजी, ये पूरे हेक्टेयर के हिसाब से होता है, ठीक है। देन आगे the best source of nitrogen, nitrogen का अच्छा सोर्स माना जाता है। नॉर्मली नॉर्मल सोइल की बात करेंगे, उसमें यदि नाइट्रोजन का अच्छा सोर्स मानते हैं तो आपका अमोनियम सल्फेट हो जाएंगे। सेलाइन सोइल में अपन लोग यूरिया बेस्ट मानते हैं और एसिडिक सोइल के कंडीशन में C A N means calcium ammonium nitrate. तो हम याद रखें नॉर्मल सोइल के लिए कौन सा बेस्ट होता है नाइट्रोजन का सोर्स, तो अमोनियम सल्फेट, सेलाइन सोइल के लिए यूरिया और एसिडिक सोइल के लिए कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, ठीक है। कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट को किसान खाद भी कहा जाता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देन नेक्स्ट आगे इरिगेशन की कुछ स्टेज होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, एग्जाम में। तो इरिगेशन के कुछ फेसेस होते हैं, ठीक है, स्टेज होता है, एक जर्मिनेशन फेज होता है, एक फॉर्मेटिव होता है, एक ग्रैंड ग्रोथ होता है, एक मैच्योरिटी होता है, ठीक है। आपका जो जर्मिनेशन जो स्टेज होता है वो zero to sixty day after planting. आपका फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिव जो स्टेज है वो आपका 60 से 130 day after planting. Maximum require करता है वाटर इन दिस. और सबसे ज़्यादा वाटर का जो आपका रिक्वायरमेंट होता है वो आपका फॉर्मेटिव स्टेज है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है। फॉर्मेटिव स्टेज कई बार पूछा भी गया था। उसके बाद ग्रैंड ग्रोथ जो स्टेज है वो आपका 130 से 250 डे आफ्टर प्लांटिंग, और जो मैच्योरिटी का स्टेज होगा वो आपका 250 से 365, ठीक है, डे आफ्टर प्लांटिंग। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है चारों फेजेस।
उसके बाद हम फॉरो मेथड का और थोड़ा देखते हैं। Furrow method of irrigation is most common method, क्या बता रहे हैं, furrow method irrigation is most common method of irrigation in sugar cane. Sugar cane के लिए हम देखेंगे तो जो फॉरो मेथड होता है बहुत ही कॉमन होता है इरिगेशन के लिए। एंड then आगे under high temperature sucrose gets convert into glucose and quality of the produce become poor. और क्या बता रहे हैं, यदि टेम्परेचर Sugarcane में बहुत ज़्यादा होता है उस कंडीशन में क्या होंगे, आपका जो सुक्रोज होंगे वो कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज में, जिससे क्या होता है क्वालिटी आपका क्या होता है पुअर हो जाता है, ख़राब हो जाता है। इसीलिए यदि टेम्परेचर ज़्यादा होंगे तो उस कंडीशन में आपका जो सुक्रोज का जो कंटेंट होंगे ग्लू Sugarcane में तो वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाएंगे, जिससे उसका जो क्वालिटी होंगे वो रिड्यूस हो जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। Then एक प्रोसेस आता है आपका रटूनिंग का, ठीक है। Sugarcane में आपका रटूनिंग का एक प्रोसेस होता है। It is the economical take only one ratoon crop in rotation crop twenty percent more nitrogen required as to planted crop. Then ratooning, तो रटूनिंग क्या बता रहा है कि जो आपका रटूनिंग क्या होता है, मान लीजिए आपने एक बार गन्ना को क्या कर लिया, फील्ड में ग्रो किया है, ठीक है, तो उस गन्ना को एक बार कटिंग हो गया, तो कटिंग होने के बाद क्या होता है, उसके नीचे से फिर से उसमें गन्ना शक्कर से फिर से स्टार्टिंग हो जाता है गन्ना आना। तो एक ही खेत में यदि हम फिर से यदि उस खेत में फिर से गन्ना ले रहे हैं तो इस प्रकार के जो प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं रटूनिंग ऑफ Sugarcane, ठीक है। इसमें ओनली वन रटून लेते हैं क्रॉप इन रोटेशन ट्वेंटी इस, इस प्रकार के जब प्रक्रिया करेंगे तब क्या होता है, आपको ट्वेंटी परसेंट नाइट्रोजन का रिक्वायरमेंट ज़्यादा होना चाहिए, तभी आप उसमें प्रॉपर रूप से क्या ले सकते हैं, क्रॉप का कल्टीवेशन ले सकते हैं। सीधी बात में याद रखेंगे, आपने एक बार क्या किया, गन्ना लगा दिया फील्ड में, ठीक है, इस गन्ने में क्या किया आपने कटिंग कर दिया, फिर इसके नीचे से देखना कि ये इसमें से फिर से गन्ना का प्लांट निकलता है, तो फिर से एक बार उसमें कटिंग लेना क्या बोलेंगे, रटूनिंग बोलेंगे, ठीक है। Then next आगे artificial ripening of sugar cane, हम Sugarcane को आर्टिफिशियल कृत्रिम रूप से कैसे उसको राइपन करें, ठीक है। तो एक आपका आता है आपका जो पोलारिस आता है और एक ग्लाइफोसिन आता है, ये आपका पाँच के जी पर हेक्टर के आ, से हम यूज़ करते हैं तो उस Sugarcane को राइपनिंग कर सकते हैं, ठीक है। Then आगे तो याद रखेंगे जो राइपनिंग के जो केमिकल है बहुत इंपॉर्टेंट है, एक आपका पोलारिस और एक ग्लाइफोसिन है, ठीक है, पाँच के जी पर हेक्टर के हिसाब से लगता है। Then आगे एक ब्लाइंड होइंग एक प्रोसेस होता है, तो ब्लाइंड जो होइंग होता है सीधी बात में याद रखेंगे, जो ब्लाइंड एक प्रोसेस होता है एक ऐसा प्रोसेस होता है वेट को कंट्रोल करने का प्रोसेस होता है Sugarcane में, ठीक है, मतलब Sugarcane में वेट को कंट्रोल करना ही क्या बोलेंगे, ब्लाइंडिंग होइंग बोलेंगे, ठीक है, ब्लाइंड होइंग बोलेंगे, ठीक है। तो an important practice in sugarcane hoeing after planting. अब कब करेंगे गन्ना में कब आप आ, क्या करेंगे, वीड मैनेजमेंट करेंगे, जब आप गन्ना प्लांटिंग करेंगे तभी तो उसमें वीड्स आएगा, तब उसमें क्या करेंगे, वीड का कंट्रोल करेंगे। इसलिए बोला जाता है कि ये जो ब्लाइंड का एक प्रोसेस होता है बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस होता है आपका गन्ना में, ठीक है। आफ्टर प्लांटिंग मतलब प्लांटिंग के बाद, बिफोर क्रॉप इमर्ज और क्रॉप बिफोर जो मतलब क्रॉप में जो इमरजेंस है उससे पहले, ठीक है, for the purpose of weed control. और इस प्रकार के प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, ब्लाइंड होइंग बोलेंगे, ठीक है। देन आगे हार्वेस्टिंग, कैन मैच्योरिटी मेजर। अब शुगर कैन को जो मैच्योरिटी है उसको कई तरीके से देखते हैं, टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले आप देखेंगे ब्रिक्स रेशियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका रेशियो कितना, इसका जो रेंज कितना होता है एग्जाम में पूछा जाता है। तो sugar cane consider, sugar cane को कंसीडर माना जाता है मैच्योरिटी, ठीक है, उसका जो परिपक्व है, इफ़ अगर ब्रिक्स वैल्यू और रिफ्रैक्टोमीटर रीडिंग आपका 16 से 18 हो तो क्या समझेंगे आप शुगर कैन कैसा मैच्योर है। ये जो रीडिंग है उसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। और ब्रिक्स में किस किस ब्रिक्स या उसको रिफ्रैक्टोमीटर भी बोला जाता है, ठीक है, दोनों याद रखेंगे, ब्रिक्स में ही रिफ्रैक्टोमीटर आएंगे, ठीक है। इनका वैल्यू कितना ये इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया था। For Brix reading juice should be taken from middle portion of talk stalk, ठीक है। क्या बता रहा है कि आपने गन्ना का जब भी ब्रिक्स रेशो लेंगे तब क्या, ये मान लीजिए आपका गन्ना हो गया, ठीक है, ये आपका ऊपर पोर्शन हो गया, ये आपका नीचे पोर्शन हो गया, और जो मिडिल पोर्शन है यहाँ से क्या करेंगे आप जूस को लेंगे और उसी से क्या करेंगे टेस्ट करेंगे, तो आपका वो हो जाएंगे ब्रिक्स जो टेस्ट है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम लोग मिडिल पोर्शन से जूस को लेके टेस्ट करते हैं, ठीक है। देन आगे दूसरा है आपका फेलिंग टेस्ट, ठीक है। फेलिंग टेस्ट में क्या करते हैं, for maturation of cane, maturation को टेस्ट करते हैं, ठीक है। Fehling solution, test solution reading should be less than 0.5% of glucose. जब भी आप फेलिंग टेस्ट करेंगे उस टाइम यदि आपका ग्लूकोज का कंटेंट लेस देन 0.5% आ रहा है तो आप समझेंगे कि शुगर कैन है वो मैचुरेशन हो चुका है, ठीक है। देन आगे क्रॉप लॉगिंग, ठीक है, क्रॉप लॉगिंग एच एफ क्लेमेंट्स ने क्या किया था, इन हवाई डेवलप किया था, विकसित किया था the concept of logging. Logging का कंसेप्ट किसने दिया था, तो एच एफ क्लेमेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। It is the foliar diagnosis comparatively comparing the nutrient status of comparable leaves of high and low yield crop plant generally use in sugar cane in Hawaii. इस प्रकार के जो प्रोसेस होते हैं वो आपका जनरली कहाँ पे, हवाई में करते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, लीफ का जो न्यूट्रिएंट का जो स्टेटस होता है उसको देखा जाता है और उसमें क्रॉप का जो यील्ड लो है वो सबको आपका जितना भी कैलकुलेशन है वो आपका क्रॉप लॉगिंग में देखा जाता है, ठीक है। मेनली तो आपका क्या देखेंगे, जो लीफ में जो न्यूट्रिएंट का क्या स्टेटस है उस चीज़ को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा है आपका क्रॉप लॉगिंग, ठीक है। अब देखिए क्रॉप लॉगिंग क्या बोलते हैं। क्रॉप लॉगिंग हम लोग पहले भी एक पढ़े हैं जिसमें क्या था, ट्रेंच मेथड, ठीक है। वो उसमें भी उस ट्रेंच मेथड का हम यूज़ करते हैं क्रॉप लॉगिंग को प्रिवेंट करने के लिए, रोकने के लिए, ठीक है। लॉगिंग अब क्या होते हैं, the falling down of crop due to strong wind, ठीक है। स्ट्रॉन्ग जो, जो तेज़ी से हवा आ रहा है तो उससे रोकने के लिए फैलिंग, जिससे गन्ना आपका इधर उधर ना हो, टूटे ना, इसीलिए क्या करते हैं, लॉगिंग करते हैं, ठीक है। इट्स प्रिवेंट करते हैं by trench planting, earthing, wrapping, propping, इस प्रकार के जो प्रोसेस होते हैं वो अर्थिंग मिट्टी चढ़ाते हैं, ठीक है, ब्रैपिंग करते हैं, प्रॉपिंग करते हैं और क्या करते हैं, ट्रेंचिंग करते हैं। इस प्रकार के प्रक्रिया को करके हम क्या करते हैं, क्रॉप लोडिंग होने से बचाते हैं, प्रिवेंट करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है लोडिंग, ये एग्जाम में भी पूछा गया था। द नेक्स्ट आपका वाटर लोडिंग, ठीक है। अब वाटर लोडिंग में क्या बता रहा है, the falling down of crop due to flooding. अब आपका बहुत ज़्यादा तेज़ी बारिश हो रहा है, उससे भी क्या होता है, क्रॉप आपका गिरने का चांसेस रहता है। तो उस टाइम क्या होते हैं, आप उस टाइम भी क्या कर सकते हैं, लॉगिंग करके, आप लॉगिंग मीन्स आप ऐसे आपके पास गन्ना का प्लांट है, ठीक है, ये चार पांच प्लांट को एक साथ बांध लिया, फिर चार पांच प्लांट को एक साथ बांध लिया, फिर इन सबको एक साथ बांध लिया, तो इससे क्या होता है, आपका जो प्लांट है गिरने का संभावना कम रहता है, ठीक है, वो स्ट्रांग होकर रह जाता है, आपका विंड हो या वाटर हो उससे गिरने का जो चांसेस है वो कम रहता है, ठीक है। उसके बाद अ, क्या बता रहा है, saturation of both micro and macro spore. जब आपका मैक्रो और माइक्रो जो स्पोर्स होता है, सॉइल में, वो जब पूरे वाटर से भर जाता है, क्योंकि मैक्रो और माइक्रो एक में क्या आता है, आपका वाटर भरा रहता है, एक एयर, अब एयर की जगह पे जब वाटर भर जाते हैं दोनों में, पूरा आपका वाटर से अवेलेबल हो जाता है माइक्रो और मैक्रो, तब इस प्रकार के जो प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे, लॉगिंग, वाटर लॉगिंग। तो इस कंडीशन में हम लोग इस प्रकार की जो प्रक्रिया है आपका उससे इसको बचा सकते हैं, गिरने से बचा सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद बाई प्रोडक्ट, शुगर कैन के कुछ प्रोडक्ट होते हैं बाई प्रोडक्ट, ठीक है, जैसे बागासेस होते हैं। बागासेस में क्या करते हैं, यूज़ करते हैं for fuel and paper making बनाने के लिए, फ्यूल बनाने के लिए, पेपर बनाने के लिए। उसके बाद मोलासेस होते हैं फॉर अल्कोहल प्रोडक्शन के लिए। उसके बाद प्रेस मड होते हैं, ठीक है, जिसमें लाइम कंटेन होता है, रिक्लेमेशन ऑफ एसिडिक सॉइल के लिए इसको हम रिकमेंडेशन कर सकते हैं। मड प्रेस्टेंट को जहाँ पे एसिडिक सॉइल होंगे उसको कम कर सकते हैं इसका यूज़ करके। उसके बाद इन ब्राज़ील, ठीक है, sugar cane is also as source of energy, ठीक है। उसके बाद आपका एक आता है गैसोहोल, ठीक है। इज इसका प्रिपेयर हम कैसे करेंगे, अस्सी परसेंट पेट्रोल और twenty percent alcohol में शुगर कैन का जो जूस होंगे उसको लेंगे और विच यूज इज ऑटोमोबाइल, और इसको ऑटोमोबाइल के रूप में यूज़ करते हैं। तो प्रेपर किससे या बनाते हैं, गैसोहॉल का, उसको याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। देन आगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है पहला, ऊपर में हम लोग देख चुके हैं कि जो शुगर कैन के जो इन्फ्लुएंसेस होते हैं, जो पुष्पक्रम होता है, उसको क्या कहा जाता है, एरो कहा जाता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देन नेक्स्ट आगे आगे है कि high higher dose of nitrogen decrease the sucrose content. यदि आप लोग क्या करेंगे, राइपनिंग के स्टेज में यदि जो नाइट्रोजन का रिक्वायरमेंट है उसको ज़्यादा डाल देंगे तो क्या होता है, आपका जो सुक्रोज का जो कंटेंट होते हैं वो डिक्रीज हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, ठीक है। The next most critical stage of irrigation, irrigation का सबसे क्रिटिकल स्टेज आपका फॉर्मेटिव स्टेज है, क्योंकि इस स्टेज में आपको वाटर का रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद most popular planting method in the North India में, तो नॉर्थ इंडिया में आपका फ्लड बेड प्लांटिंग मेथड बहुत पॉपुलर है। उसका ब्रिक्स जो रीडिंग है should be for the proper maturity के लिए आपका उसका जो रीडिंग होंगे, जो ब्रिक्स मेथड होंगे, उसमें आपका जो उसका रीडिंग होते हैं, उसको रिफ्रैक्टोमीटर उसका जो वैल्यू होते हैं वो आपका सोलह से अठारह percent T S S means total soluble solid. तो बहुत याद, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट याद रखेंगे ब्रिक्स से जो, जो उसका रीडिंग होता है वो आपका सोलह से अठारह परसेंट, ठीक है। देन उसके बाद solid soil which are unsuitable for sugar cane, sugar cane के लिए कौन सा सॉइल है जो अनसूटेबल है, ठीक है, आ, तो आपका सैलाइन सॉइल है। उसके बाद नोबल कैन को क्या बोला था, सैकरम ऑफिसिनेरम। उसका अर्धशाली जो गन्ना है, शुगर है, उसका प्लांटेड कब करते हैं, जून जुलाई में करते हैं, और ये आपका अठारह मंथ का क्रॉप होते हैं। उसके बाद state have highest productivity of sugar cane, कौन सा स्टेट में सबसे ज़्यादा शुगर केन का प्रोडक्टिविटी होता है, तो तमिलनाडु में होता है, ठीक है, 99 टन पर हेक्टेयर होते हैं। देन आगे अर्थिंग का एक प्रोसेस होते हैं, ठीक है, in sugar cane should be done. आप कब करते हैं अर्थिंग, आपका जून जुलाई में करते हैं, खरीफ सीजन में करते हैं। उसका tying should be done in the method of August में करते हैं। उसके बाद स्पेसिफ स्पेसिंग कितना होता है रो टू रो आपका, तो 90 सेंटीमीटर होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेम ऑफ वाइल्ड स्पेसीज, जो वाइल्ड स्पेसीज का जो कैन है उसका नेम आपका सैकरम स्पॉन्टेनियम है और एक रोबस्टम है, ठीक है, दोनों ही स्पीसीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद burning of cane is done, burning of cane sugar cane में जो जलाते हैं improve sucrose and juicy quality.
उसके बाद इंडिया कैन, ठीक है, जो इंडियन भारतीय जो कैन है इंडिजीनियस हमारे देश का, to northern and eastern India, तो कौन सा है? तो आपका सैक्रम बारबेरिया, ये हमारा भारतीय गन्ना है, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, ठीक है। इतना क्वेश्चन था। इसके अलावा और दो जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक आपका आता है it is a known as sugar bowl of the world, हमारे जो विश्व है उसमें शुगर बाउल किस देश को कहा जाता है? तो जो क्यूबा है उसको क्या बोलते हैं? शुगर बाउल बोलते हैं, ठीक है, वर्ल्ड में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। अब इंडिया की बात करेंगे कि इंडिया में जो शुगर बाउल है वो कहाँ पे है, ठीक है, तो वो आपका जो मुजफ्फरनगर है लोकेटेड आपका नॉर्थन पार्ट है, जो कहाँ पे है? यूपी में है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये जो शुगर बाउल वर्ल्ड में कहाँ, वर्ल्ड में कहाँ पे और इंडिया में कहाँ है, तो दोनों ही इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है। और आज का जो सेशन था यही तक था। वीडियो कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर बताइए, और नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.